हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आइनार जिसने अपनी आंखों के सामने अपने विलेज को जलते हुए देखा, साथ ही कुछ इंसान की शक्ल में दरिंदों ने उसकी मदर और सिस्टर को जान से मारा और आइनार को चंद पैसों के लिए बेच दिया। फिर आइनार को केतिल नाम के आदमी ने खरीदा, जहां उसे Thorfinn मिला। तो ये थी फर्स्ट एपिसोड की कहानी। अब आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे आगे की कहानी। तो चलिए फिर अब शुरू करते हैं Vinland Saga season two episode number two Ketil's farm की Explanation वीडियो। ये एपिसोड वहीं से शुरू होता है जहां पर फर्स्ट एपिसोड में केतिल आइनार को Thorfinn से मिलाता है। Thorfinn से मिलाने के बाद केतिल आइनार को बताता है कि उसको और Thorfinn को मिलकर एक फॉरेस्ट को काट उसे हार्वेस्टिंग लैंड बनाना है और जब वो ये काम कर जाएंगे तो वो वापस अपने आप को खरीद सकते हैं, यानी वो अपनी फ्रीडम पा सकते हैं। जो सुनने के बाद आइनार बहुत खुश हो जाता है और अपने जी जान से काम करने की बात करता है। और ये बात बताने के बाद केतिल भी वहाँ से चले जाता है आइनार को Thorfinn के हवाले छोड़कर। और यहाँ हमको पता चलता है कि ये Thorfinn वो Thorfinn नहीं रहा जिसके सर में सिर्फ बदले का भूत सवार होता था और जो अब एक जिंदगी से हारा आदमी बन चुका है। फिर उसके बाद आइनार और Thorfinn वहाँ जाते हैं जहाँ पर Thorfinn ने जंगल में से काफी पेड़ काट दिए होते हैं। तो ये देख आइनार खुश हो जाता है और जब Thorfinn उसे और जगह बताता है फिर आइनार को पता चलता है कि ये कुछ भी नहीं है और 90% काम अभी भी बचा है। ये देख आइनार जोश में आ जाता है और पेड़ काटने की कोशिश करता है लेकिन काट नहीं पाता। तो Thorfinn उसे समझाता है कि केतिल ने तुम्हें आज सिर्फ ऑब्जर्व करने को कहा है। तो ये बात सुन आइनार जवाब देता है कि उसे अपनी फ्रीडम जल्दी चाहिए तो वो अभी से काम करेगा। ये बोलते ही Thorfinn भी समझ जाता है और उसे काम करने देता है। कुछ टाइम पेड़ काटने के बाद आइनार को भूख लग जाती है तो वो Thorfinn से पूछता है कि लंच का क्या सीन है। फिर Thorfinn उसे बताता है कि उनके लिए कुछ लोग लंच लेके आएंगे। उसके बाद लंच लाने वाले वहां पहुंचते हैं जो कि फ्री लोग यानी जो स्लेव नहीं है और सिर्फ केतिल के साथ काम कर रहे हैं क्योंकि उनके पास खुद का कोई फार्मिंग लैंड नहीं है और जिन्हें रिटेनर कहा जाता है। वो वहाँ लंच लेके तो आते हैं लेकिन उन लोगों ने सब कुछ खाकर सिर्फ थोड़ा सा बचाया होता है आइनार और Thorfinn के लिए। तो ये देख आइनार को गुस्सा आ जाता है और वो उनसे जबान लड़ाने लग जाता है। तो ये सुन रिटेनरों का भी ईगो हर्ट हो जाता है और वो आइनार को thank you बोलने को कहते हैं लंच लाने के लिए, लेकिन आइनार नहीं बोल रहा होता है। तो ये देख Thorfinn वहाँ आता है और खुद thank you बोल उन लोगों को शांत कराता है। ये सुन रिटेनर भी शांत हो जाते हैं और साइड हो जाते हैं, लेकिन अपना सारा काम जो कि है कटे पेड़ों को साइड करना वो आइनार और Thorfinn को सौंप देते हैं और अपना साइड में सो जाते हैं। फिर सभी कटे पेड़ों को साइड लगाने के बाद आइनार और Thorfinn घर को जा रहे होते हैं। तो आइनार बोलता है कि वो रिटेनरों की शिकायत करेगा केतिल से। फिर Thorfinn बोलता है कि अगर तुमने ऐसा किया तो वो और भी परेशान करेंगे हमको। तो ये सुन आइनार को गुस्सा आ जाता है और वो Thorfinn का कॉलर पकड़ लेता है, लेकिन इसी टाइम वहां पर केतिल पहुंच जाता है और पूछता है कि क्या हुआ। जैसे ही आयनार उसको सब कुछ बताने जाता है, पर केतिल के साथ वाले टांगे में वो एक लड़की को देखता है और उसकी ब्यूटी में मोहित होकर चुप हो जाता है और कुछ नहीं बोलता है। फिर उसके बाद आयनार को स्ट्रेंज मैन बोलकर केतिल भी वहाँ से चला जाता है। अब हमको देखने को मिलता है नेक्स्ट डे का सीन, जहाँ केतिल समेत बहुत से लोग फसलों को काट रहे होते हैं और उसके साथ उसका बेटा ओलमर भी होता है, जो एक वॉरियर बनना चाहता है पर उसके पास कोई स्किल नहीं है। तो जब उसको केतिल समझा रहा होता है कि कैसे फसलों को काटना है, पर वो समझ नहीं पाता और अपने हिसाब से काम करता है और वो भी गलत। इस कारण केतिल उसे डांट देता है और ओलमर गुस्से में आकर अपनी तलवार निकालने की कोशिश करता है, पर उससे मयान से तलवार भी नहीं निकाली जाती। तो वो एम्बेरेस होकर I am gonna make a name for myself with a sword बोलकर चले जाता है। फिर उसके बाद हमें दिखाया जाता है एक फार्मर का घर, जहां ओलमर और फार्मर की बेटी डिंक चिका कर चुके होते हैं और ओलमर उस लड़की को अपनी वॉरियर वाली कहानियां सुना रहा होता है और वो घर के बाहर लड़की का बाप और माँ ये सब सुन खुश हो रहे होते हैं कि उन्हें केतिल की दौलत में से कुछ तो मिल ही जाएगा अगर उसकी बेटी और ओलमर के बीच कुछ हो जाए। पर वो लोग की बातें ओलमर भी सुन लेता है और गुस्से में आकर वहाँ से चला जाता है। फिर वहाँ से घर की ओर जाते हुए कुछ नशे में धुत लोग मिलते हैं ओलमर को और वो लोग ओलमर के मजे लेते हुए ओलमर को अपने साथ ले जा लेते हैं। उसके बाद हम पहुंचते हैं गौशाला, जो आयनार और Thorfinn के सोने की जगह है। तो इसी जगह हमें उन दोनों के बीच एक कन्वर्सेशन दिखाई जाती है, जहां आयनार Thorfinn को बताता है कि कैसे उसके विलेज को बर्बाद किया गया इंग्लैंड और डेनमार्क के लोगों के द्वारा और उसके पेरेंट्स और सिस्टर की डेथ हो गई उसके सामने और वो सिर्फ देखता ही रह गया। ये सब सुनने के बाद हमें एक छोटा सा पार्ट Thorfinn के पास का दिखाया जाता है और इसी के साथ एपिसोड खत्म हो जाता है और post credit next episode snake की थोड़ी सी झलक देखने को मिलती है। ओके फिर दोस्तों, ये थी सेकेंड एपिसोड की Explanation वीडियो। अब मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट एपिसोड की Explanation वीडियो के साथ।